हेलो बच्चों, आज हम लोग क्लास सिक्स हिंदी दुर्वा बुक का सत्ताईसवां चैप्टर व्यर्थ की शंका का पाठ करने जा रहे हैं। चलो पाठ पढ़ना आरंभ करते हैं। इसमें पहला चित्र है, ये देखिए पहला चित्र हमारा ये रहा। तो एक मिनट, ये रहा हमारा पहला चित्र। एक गांव में एक किसान दंपत्ति रहते थे, उनकी कोई संतान नहीं थी, अर्थात उनके कोई बच्चे नहीं थे। उन दोनों ने एक छोटे से नेवले को पाल लिया था। पति पत्नी नेवले को बहुत प्यार करते थे। कैसे प्यार कर रहे हैं यहाँ देखो, तू तो मेरा राजा बेटा है कहकर ये जो दंपत्ति हैं उसे प्यार कर रहे हैं नेवले को। कुछ दिन बाद, कुछ दिन बीत जाता है तो क्या होता है, उनके घर एक पुत्री का जन्म हुआ। जब कुछ दिन बीत गया तो जो ये दंपत्ति थे गांव में, इनके यहाँ क्या हुआ, एक पुत्री का जन्म हुआ। संतान पाकर पति पत्नी बहुत खुश हुए। स्त्री अपनी बच्ची को बहुत प्यार करने लगी, उसका ध्यान अपनी संतान पर ही रहता था। अब उसे नेवला व्यर्थ लगने लगा। जब उनके अप, अपनी संतान हो गई, अपना बच्चा हो गया, तो वो जो दंपत्ति थे नेवले को बहुत प्यार करने वाले, वो अब क्या हो गए, वो अपने बच्चे की तरफ अग्रसर हो गए, उसे प्यार करने लगे और नेवले को वो लोग व्यर्थ समझने लगे। अब आगे देखो पांचवें चित्र में ये देखो, उसे नेवले पर गुस्सा आता था। जो पत्नी थी अर्थात जो बच्चे की माँ थी, उसे नेवले पर गुस्सा आता था। स्त्री को संदेह था कि नेवला उसकी बेटी से जलता है और इसलिए वह चुपचाप बैठा रहता है। जो स्त्री थी उसे यह संदेह था कि जो नेवला है वो उसकी बेटी से जलन रखता है और इसीलिए शांति से बैठा रहता है। ठीक है, अब देखो जो स्त्री है वो देखो यहाँ पूछ रही है नेवले से, ये देखो यहाँ पे ये ये देखिए, तुम मेरी रानी बेटी से क्यों जलते हो, नेवले से यहाँ पे देखो पूछ रही है। फिर पति के मन में नेवले के प्रति कोई संदेह नहीं था, किंतु जो उसका पति था उसके मन में नेवले के प्रति कोई संदेह नहीं था। ठीक है, देखो एक मिनट इसे इरेज कर दें। पति के मन में नेवले के प्रति कोई संदेह नहीं, वह पत्नी को समझाता, नेवला मेरी बेटी से क्यों जलेगा, ये दोनों हमारी संतानें हैं। अब देखो ये जो पति है इसका, अर्थात जो बच्चे के पिता हैं, ये क्या कह रहे हैं नेवले से, देखो तुम तो हमारे बेटे हो, अपनी छोटी बहन से प्यार जताओ, उसके साथ खेलो। आगे अब सातवें चित्र में हम लोग देखेंगे, एक दिन जब स्त्री घड़ा लेकर कुएं से पानी भरने के लिए जाने लगी तो उसने अपने पति से कहा, सुनो मैं पानी लेने जा रही हूँ।
जाते जाते उसने पति को सावधान किया, तुम बिटिया का ध्यान रखना, नेवले का क्या भरोसा। अचानक मैं तो भूल ही गया था कि आज शाम को पड़ोसी के घर में मेहमान आने वाले हैं, चलूं अभी बता दूं, नहीं तो उसे उलझन होगी। पति को नेवले पर संदेह नहीं था, उसे एक काम याद आया। घर से निकलते हुए उसने नेवले से कहा, क्या कहा देखो, तुम अपनी बहन का ध्यान रखना, थोड़ी देर में वापस आ जाऊंगा। ये जो ये इंसान है नेवले से कह रहा है कि तुम अपनी बहन का ध्यान रखना, अर्थात मेरी बिटिया का ध्यान रखना, मैं थोड़ी देर में वापस आ जाऊंगा। आगे देखो, उसकी बात सुनकर नेवला सतर्क हो गया। वह बच्ची के पालने पालने के पास जा बैठा और वह जाकर बच्ची के पालने के पास बैठ गया। अब देखो, और तभी नेवले ने देखा बच्ची पालने में सो रही थी और दरवाजे से एक सांप पालने की ओर बढ़ता चला आ रहा था। ये देखो सांप आ रहा है बढ़ते हुए पालने की ओर, ये ये यहाँ पे, और ये बच्ची सो रही है। अब देखो फिर क्या होता है, खाएं खाएं फो फो, नेवला सांप पर झपटा। ठीक है, उसने सांप को पकड़ लिया, दांतों से टुकड़े टुकड़े कर सांप को मार डाला और बच्ची को बचा लिया। अब आगे देखो प्रतीक्षा। अब देखो नेवला जो है, माँ मुझ पर बहुत प्रसन्न होगी, मैंने सांप को मार डाला। नेवला घर के बाहर आकर स्त्री की प्रतीक्षा करने लगा, आकर बैठा है और खुद यही सोच रहा है कि माँ मुझ पर बहुत प्रसन्न होगी क्योंकि मैंने तो सांप को मार डाला। अब देखो उसे अपनी विजय पर गर्व था, अर्थात उसे घमंड था, ठीक है, कि मैंने जो है एक अच्छा काम किया है। अब देखो जब स्त्री लौटती है तो उसे क्या लगता है, देखो खून, हाय मेरी बिटिया को काट खाया। ने नेवले के मुंह में खून देखा, उसने गुस्से से पानी से भरा गड़ा फेंक कर मारा, नेवला मर गया। अब देखो फिर स्त्री अंदर गई, वह घर में गई, उसने देखा सांप मरा पड़ा है और बच्ची पालने में सोई हुई है। अब देखो, हाय हाय यह मैंने क्या कर डाला, नेवले ने मेरी बेटी की रक्षा की, मैंने उसकी हत्या। यदि मेरी बेटी यदि उसने मेरी बेटी की रक्षा नहीं की होती तो मैं संतान का मुंह नहीं देख पाती। वह बैठी रोती रही, उसे बहुत दुख हुआ। तभी उसका पति घर आया।
अब देखो चित्र नंबर सत्रह, ये वाला। अब क्या होता है? ओह, मैंने नेवले पर संदेह क्यों किया? वह लाड़ प्यार के बिना बहुत उदास रहता था और मुझे लगता था कि वह मेरी बेटी से जलता है। व्यर्थ की शंका के कारण मैंने बहुत बड़ी गलती की है। फिर अब जो पत्नी ने पति से अपनी बातें सुनाई और पछताने लगी। फिर उसके बाद दंपत्ति नेवले की निष्ठा और कर्तव्य को जीवन भर नहीं भूल पाए। देखो क्या होता है, व्यर्थ की संख्या, व्यर्थ की शंका नहीं करनी चाहिए। कोई भी काम सोच समझ कर ही करना चाहिए, पछताने से कुछ नहीं मिलता। अर्थात हमें जो है कोई भी काम करने से पहले सोच समझ लेना चाहिए और क्रोध में आकर कोई भी काम या जल्दबाजी में कोई भी काम नहीं करना चाहिए, अन्यथा उसका परिणाम हमें बुरा ही भुगतना पड़ता है। जैसा कि यहाँ हमने देखा कि इन दोनों दंपतियों को भुगतना पड़ा, इनका प्यारा नेवला इन्हीं के हाथों क्रोध के कारण या जल्दबाजी के कारण मारा गया। अगर ये स्त्री अंदर जाकर देख लेती, इसका बच्चा सोता मिलता, तब इसे खुशी होती और जो है इसे नेवले की बहादुरी पर इसे भी गर्व होता, लेकिन इसने बिना सोचे विचारे कदम उठाया जिसका इसे बुरा परिणाम भुगतना पड़ा ना। कबीर दास जी का एक दोहा भी है कि बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए, काम बिगाड़े आपनो जग में हो धसाए। वही हाल इनका हुआ। चलिए अब इस पाठ का प्रश्नोत्तर और बाकी चीज़ें जो है हम लोग कभी अगले लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। Okay, thank you.